नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सुनिल कुमार आप देख रहे हैं SK Electrical Channel हमारे चैनल पर आपका स्वागत है हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि अभी हमारे 100 सब्सक्राइबर भी पूरे नहीं हुए है हमें सब्सक्राइबर की बहुत अवश्रकता है हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें अच्छी लगे तो भी और ना लगे तो भी सब्सक्राइब भी करें लाइक भी करें जो कमी है वो हमें कमेंट सेक्शन में बताएं उसको हम पूरी कोड़ने की पूरी कोशिस करेंगे आपका सपोर्ट हमारे लिए बहुत जरूरी है तो दोस्तों आज हम डायग्राम बना के दिखाने वाले हैं monkey crane का monkey crane उसका नाम है उसे कोई बंदर नहीं चलाते हैं वो सिर्फ एक नाम है उसका monkey crane तो उसको हम अभी डायग्र crane के नाम से ही जाना जाता है यह commercial और residential दोनों प्रोजेक्टर पर यूज होती है थोड़े सी quantity का material को shift करने के लिए इसको यूज किया जाता है थोड़ी-थोड़ी quantity में तो इसको हम पहले तो इसका reverse और forward का same ही process रहता है कि हमने यहां से आर वाई बी यह three phase supply हम यहां से ले लेते हैं यहां पे एक mcb लगा के इसको पार कर लेते हैं और फिर इसको कॉंटक्टर में भेज दिया जाता है तो यहां पे यह कॉंटक्टर हो गया एक इसको हम up, down यही दो कॉंटक्टर यूज करते हैं तो हम k1, c1 की जगे हम इसको up कॉंटक्टर का नाम दे देते हैं यह upside का है दूसरा कॉंटक्टर हम यहां पे बना लेते हैं जिसको हम as it is same ही phase देने वाले हैं इसके ryb, up के ryb और down के ryb उपर से बिल्कुल सेम रहेंगे तो इसको हम down का नाम दे देते हैं कॉंटक्टर को कि यह down कॉंटक्टर हो गया तो अभी हम इसको इसमें look कर देते हैं यहां पे आके इनके phase चेंज हो जाएंगे कि जो यहां पे आर इधर आते हुए यह कॉंटक्टर ओपरेट होगा तो इस पे आर आ जाएगा और अगर यह कॉंटक्टर ओपरेट होगा तो इधर आर आ जाएगा और यहां पे हम motor का वैसे ही symbol बना देते हैं और अब हम इसका control इधर ले लेंगे यह आपका power हो गया power diagram हो गया तो control अब हम इसका यहां पे ले लेते हैं कंट्रोल के लिए इसमें हम इसमें mostly दोस्तों कंट्रोल इसका 415 वोल्ट का ही रहता है तो यहां पे भी हम phase जी देंगे और यह phase हम इधर mcb के बाद से आप इसको यहां से ऐसे connect कर सकते हैं और दूसरा phase हम यहां से ले लेते हैं और इसको हम simply एक remote यहां पे हम दर्साएंगे यह direct remote में जाएगा उसका एक remote होता है जिसका यहां पे एक no push button होता है उसका इसको हम अप मान लेते हैं और यहां पे इसका एक no push button और होता है जिसको हम down मान लेते हैं तो इसको हम remote समझ लेते हैं इसमें एक common पत्ती लगी रहती है इसको यह common पत्ती रहती है यहां पे direct phase आएगा तो उसकी लंबी पत्ती में जो दोनों तरफ contact देगी उसको हम यहां पे उसका connection हम यहां पे कर देंगे उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें हम पहले आपको ही ले लेते हैं तो अप से जब हमने supply ली तो उसमें हमें down का nc लगाना जरूरी है और तब जाके यह आप contactor की operating क्वैल में जाएगा A1 और A2 तो उसके बाद हम यहां से ले लेते हैं अब फिर इसमें यही सेम प्रोसेस आजाएगा पस इसमें फर्क इतना होगा कि अभी तक हमने यह down के nc से लिया था अब इसको हम up के nc से लेंगे तो up के nc से लेके हम इसको down की operating क्ैल में ले जाएंगे तो यह down की operating क्वैल है और यह up की operating क्वैल है तो ऐसा इसलिए किया जाता है ये NC इसलिए किया जाता है कि कभी आपने देखा होगा कि गाउं में भी दो पार्टी के लोग होते हैं तो उनको इकठा नहीं बैठने दिया जाता क्योंकि वो आपस में विरोधी होते हैं अगर वे इकठा बैठ गए तो आप जानते हो नतिजा क्या होगा तो ऐसे ही यहाँ पर किया जाता है कि अगर ये दोनों contactor इकठा उपरेट हो गए तो नतिजा बलास्ट होगा तो इसलिए इनको interlock किया जाता है कि जब ये आदमी यहाँ बैठा रहेगा तो यह नहीं बैठेगा और जब यह आदमी यहां बैठेगा तो यह नहीं बैठा रहेगा तो ऐसे ही किया जायागा यह यहां पे जब यह Contactor Operate है यहां से रिमोट में यहां सप्लाई चली गई तो यहां से हमने Push Button को Press किया, यह No Push Button है, यह No Push Button हमने प्रेस किया, तो इसके NC से होता हुआ, डाउन कॉंटेक्टर के NC से होता हुआ, यह आप कॉंटेक्टर के A, sorry यहाँ पे हमें A2 हम नीचे लेते हैं हमेशा, तो A1, A2 फर्क कुछ नहीं पड़ता है, कहीं पे भी लिख सकते हैं उसमें उनको बदल भी सकते हैं, कोई दिक्कत नी A1, A2, सिंबल है, पता तो हमें होता है कि दो सिरोपे को देनी है सप्लाई, एक नीचे और एक उपर तो इसमें यह, इसके NC से होता हुआ अप कॉंटेक्टर की ओपरेटिंग कोयल में जाएगा तो जब तक यह ओपरेट रहेगा तब तक वो इसको ओपरेट नहीं होने देगा क्योंकि उसकी सप्लाई इसके NC से होती हुई गई है इस कॉंटेक्टर का NC यहाँ पे यूज हुआ है, अप को कॉंटेक्टर का NC यहाँ पे यूज हुआ है, और NC जब तक contact आगे नहीं जोड़ेगा, जब तक यह बंद नहीं होगा, तो ऐसे ही फिर हमने, यहाँ पे यह अनो है, इसको जब तक जितनी देर तक हम press करके रखेंगे, उतनी देर तक ही चलेगा, उससे जादा यह नहीं चलेगा, यहाँ पे holding supply का प्रियोग नहीं हुआ है, तो ऐसे ही यहाँ से जब हम इसको press करेंगे, डाउन को, तो यह अप वाले contactor के NC से होता हुआ, इसकी operating call में जाएगा, डाउन की, तो डाउन contactor operate हो जाएगा, तो इसका program ऐसा ही रत है, manually operate होती है, जितनी देर हम दबाएंगे, उतनी देर यह चलेगी, जितनी जब हम छोड़ द आई दो आई दो